जय हिंद जय भारत दोस्तों, मूल विधि का पांचवा पार्ट में हम लोग देखने वाले हैं। सबसे पहले है हमारा सेक्शन 11। सेक्शन 11 क्या है आपका? एकांत परिरोध है। क्या है? एकांत परिरोध। चलिए, तो एकांत पर, परिरोध होता क्या है, सबसे पहले ये जानना है हमें परिरोध क्या होता है। जैसे एक होता है अवरोध, एक होता है परिरोध। तो आप देखते होंगे रोड पे क्या होता है, अवरोध जैसे समझिए आपने डिवाइडर लगा दिया, ठीक है, रोड पे ऐसे डिवाइडर लगा दिया और एक बोला जाएगा अवरोध हो गया, ठीक है। परि, परि का मतलब है चारों ओर, बाहर से चारों ओर। जैसे आप देखते होंगे क्या बोला जाता है, पर्यावरण, परि प्लस आवरण। उसी तरह है आपका परिरोध। रोध मतलब क्या है, कहीं भी जाने से आप किसी को रोक दे। जैसे मान लीजिए मैं इस रूम में हूं, उधर से आया मेरा बच्चा, क्या किया, उधर से दरवाजा बंद कर दिया, उधर से भी बंद कर दिया, तो अब मैं क्या हो गया, इस रूम में कैद हो गया। मेरे पास अब कोई मोबाइल या ऐसा कोई साधन नहीं है। अब मैं मान लो आसपास में घर भी नहीं है, मैं चिल्लाऊं मेरी आवाज़ किसी के पास नहीं जाएगी। ये सब चीज़ें मान लीजिए होता है जब आपके साथ कोई करता है। लेकिन यहाँ पे परिरोध, जेल में परिरोध मतलब एकांत में, कैसे एकांत में, एक रूम में सिर्फ आप ही रहेंगे, तो उसे क्या बोल दिया जाएगा, परिरोध बोला जाएगा। यहाँ पे देखो एकांत परिरोध, परि का मतलब आपको चारों ओर से अकेला कर दिया गया, एकांत आपका हो गया, ठीक है। अब देखो, जब कभी कोई व्यक्ति, सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या है, हर एक वर्ड का मतलब समझना, थोड़ा इसको मैं पेन को पतला कर लेता हूँ, हाँ ठीक। जब कभी कोई व्यक्ति, कोई व्यक्ति का मतलब क्या हो गया, इसमें महिला भी हो सकती है, पुरुष भी हो सकता है। जब कोई व्यक्ति कह दिया तो महिला भी हो सकती है, पुरुष भी हो सकता है। ऐसे अपराध के लिए, कैसे अपराध के लिए, ऐसे अपराध के लिए दोष सिद्ध ठहराया जाता है, यानी कन्विक्टेड दिया जाता है, कन्विक्टेड सजा सुनाई जाती है, जिसके लिए न्यायालय, कौन न्यायालय को, किसको, न्यायालय को इस संहिता के अधीन, किस संहिता के अधीन, भारतीय न्याय संहिता 2023 के अधीन उसे कठिन कारावास, सबसे ध्यान देने वाली बात यहाँ पे लिखा है कठिन कारावास, ये नहीं कि ये सादा कारावास में जो है आपका ये सब चीजें नहीं होंगी, कठिन कारावास में होगा। एकांत परिरोध किसमें होगा, एकांत परिरोध कठिन कारावास में होगा। सबसे पहले ये जान लीजिए आपका, जब हम लोग दंड के प्रकार पढ़ रहे थे तो आपको मैंने बताया था छह प्रकार के दंड बताए थे। तो सबसे पहले आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं कि दंड जो है किस सेक्शन में है, तो आप कहेंगे सर सेक्शन चार में जो है दंड के बारे में बताया गया है। दंड कितने हैं? छह हैं। सबसे पहला दंड आपका क्या हो जाता है? मृत्यु दंड। क्या? मृत्यु दंड। दूसरा दंड क्या हो जाता है? आजीवन कारावास। आजीवन कारावास जब तक अन्यथा उपबंधित न हो बीस वर्ष का होता है। तीसरा दंड हो जाता है आपका क्या हो जाता है? कारावास। कारावास दो प्रकार का होता है, एक तो आपका कठिन श्रम के साथ या कठोर श्रम के साथ, चौथा हो, मतलब एक होता है सादा, तीसरा में दो प्रकार का हो जाता है। चौथा हो जाता है आपका संपत्ति का संपहरण, ठीक है। पांचवा हो जाता है जुर्माना, छठा हो जाता है कम्युनिटी सर्विस। तो यहाँ पे किस प्रकार का दंड बोल रहा है? कठिन कारावास, ठीक है। कारावास का भी प्रकार है आपका सादा और कठिन, तो कौन सा? कठिन वाला। दंडादिष्ट करने की शक्ति है। मान लो ऐसा कोई व्यक्ति है, वो ऐसा कोई अपराध किया है जिसमें न्यायालय को पावर है कि इस संहिता के अधीन रहते हुए उस व्यक्ति को कठिन कारावास का दंड दे सकता है, तब क्या होगा? देखिए, न्यायालय अपने दंडादेश द्वारा, यानी जो न्यायालय अपना दंड का आदेश देगा उस अपराधी को उस कारावास के जिसके लिए वह दंडादिष्ट किया गया है किसी भाग या भागों के लिए जो कुल मिलाकर तीन मास से अधिक के न होंगे, यानी कि तीन महीना से अधिक का जो है एकांत परिरोध नहीं दिया जाएगा। क्या? सबसे पहला चीज, अब यहाँ पे आपका इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या याद रखना है, सबसे पहले देखिए यहाँ किसी भी व्यक्ति को दिया जा सकता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट, आप डायरी में जब छोटी डायरी बनाएंगे ना तो देखो क्या क्या लिखना, एकांत परिरोध लिखना, कोई व्यक्ति लिखना, कठिन कारावास लिखना, फिर यहाँ पे क्या था, तीन मास से अधिक नहीं होगा। क्या? तीन मास से अधिक के न होंगे। निम्न मापमान के अनुसार एकांत परिरोध में रखा जाएगा। प्रश्न क्या पूछेगा आप समझ लो, प्रश्न यहां से बनेगा, ठीक है। प्रश्न यहां से भी बन सकता है कि सजा जो है कैसा होगा, कठिन होगा कि सादा होगा। फिर क्या किसी महिला को एकांत परिरोध में रखा जा सकता है, तो यहाँ पे क्या क्लियर कहा है कि कोई भी व्यक्ति हाँ रखा जा सकता है। फिर आपका क्या कह रहा है, जिसमें आपका कितना अधिकतम हो सकता है, तीन मास से अधिक नहीं होगा, तीन महीने से अधिक नहीं होगा। तो तीन प्रश्न देखो यही बन जाएगा। अब यहाँ पे क्या प्रश्न बनेगा, जैसे मान लो आपसे कह दिया यदि कारावास की अवधि छह मास से अधिक ना हो, मतलब अगर किसी व्यक्ति को कठिन का, कठोर कारावास का सजा जो है छह महीने तक का दिया गया है, चार महीने, छह महीने, तीन महीने, दो महीने, तब क्या कह रहा है, एक मास से अनधिक समय। क्या एक मास से अनधिक, अनधिक का मतलब होता है एक महीने से अधिक नहीं होगा। क्या एक महीने से अधिक नहीं होगा। क्या हमारा जो परिरोध होगा, एकांत परिरोध। जैसे मान लो किसी व्यक्ति को मैक्सिमम छह महीने तक का सजा मिला है तो आपका जो मतलब कठिन कठोर कारावास छह महीने तक मिला है तो एकांत परिरोध उसमें से सिर्फ एक महीना हो सकता है। अब आ जाओ दूसरा, इसमें क्वेश्चन कैसे पूछ देगा, अगर किसी व्यक्ति को पांच महीने की सजा मिली है तो उसको अधिकतम कितना एकांत परिरोध दिया जा सकता है, तो एक महीना अधिकतम दिया जा सकता है। अब सेम छह महीना से अधिक हो और एक वर्ष से अधिक ना हो, कितना, छह महीना से अधिक हो और एक वर्ष से अधिक ना हो, यानी एक वर्ष तक हो, तब अधिकतम दो महीने का एकांत परिरोध दिया जा सकता है, इसको याद रखना। और जब आपका कारावास की अवधि एक वर्ष से अधिक हो तो अधिकतम तीन मास का जो है, तीन महीने से अधिक किसी भी कंडीशन में एकांत परिरोध नहीं दिया जाएगा। यही इस बात को कहता है हमारा एकांत परिरोध ग्यारह। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग सेक्शन देखते हैं। यहाँ पे इंग्लिश में देखिए, सॉलिटरी कंफाइनमेंट। एक मिनट इसको मैं मिटा देता हूं पहले थोड़ा, एक मिनट, चलो ऐसे ही पढ़ लेते हैं। Whenever any person is convicted of an offence for which under this Sanhita the court has power to sentence him to rigorous imprisonment. देखो इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, इंग्लिश वाले देख लें, रिगरस इम्प्रिजमेंट। इम्प्रिजमेंट कैसा होना चाहिए, रिगरस होना चाहिए, यानी कठोर श्रम के साथ होना चाहिए। किसको भेजा जा सकता है, एनी पर्सन को भेजा जा सकता है, महिला हो पुरुष हो। फिर आपका अधिकतम कितना भेजा जा सकता है, नॉट एक्सीडिंग थ्री मंथ्स। क्या, नॉट एक्सीडिंग थ्री मंथ्स। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है देखिए यहाँ पे, एक मिनट मैं इसको मिटाता हूँ, ठीक है। अरे ये तो गड़बड़ हो गया भाई।
चलो यहाँ पे ए क्या कह रहा है, ए देखिए, a time not exceeding 1 month if the term of imprisonment shall not exceed 6 month. यहाँ पे क्या रहा है कि अगर हमारा इम्प्रिजमेंट 6 मंथ का है तो हमारा जो एकांत परिरोध होगा वह वन ए वन मंथ को एक्सीड नहीं करेगा। ठीक है, अब दूसरा हमारा क्या कहता है, if our imprisonment is 6 month से अधिक, यानी 6 मंथ एक दिन, 6 month 1 day to 1 year, then आपका एकांत परिरोध कितना हो जाएगा, 2 मंथ को एक्सीड नहीं करेगा। A time not exceeding 3 month if the term of imprisonment shall exceed 1 year. यदि हमारा 1 साल से अधिक का सजा है तब भी हमारा इम्प्रिज जो कन्फाइनमेंट होगा, परिरोध होगा, वह जो है 3 महीने से अधिक कभी नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस पेज को देखते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, सेक्शन 11 हो गया। अब हम लोग देखेंगे सेक्शन 12, एकांत परिरोध की अवधि। यहां से प्रश्न भी पूछे गए हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। एकांत परिरोध की अवधि, एकांत परिरोध के दंडादेश के निष्पादन में क्या कह रहा है, एकांत परिरोध का दंड दिया जा चुका है। क्या, एकांत परिरोध का दंड दिया जा चुका है। अब व्यक्ति पहुंच चुका है कहां पे, जेल में। अब कहां पहुंच चुका है, जेल में। तो वहां पे क्या होगा, ऐसा परिरोध किसी भी दशा में भी एक बार में 14 दिन से अधिक नहीं होगा। यानी अब जो है उसको मान लो एकांत परिरोध की सजा होगी तो लगातार कभी भी 14 दिन से अधिक नहीं होगा। साथ ही ऐसे एकांत परिरोध की कालावधियों के बीच में उन कालावधियों से अन्यून अंतराल होंगे। जैसे मान लो किसी व्यक्ति को मैं 6 दिन का एकांत परिरोध रखा, जैसे मान लो आपको मैं समझाता हूं, आपको मैंने 1 सितंबर से लेके कितना दिन तक, 10 सितंबर तक के लिए क्या किया, 14 दिन तो हो सकता है ना, 14 दिन से अधिक नहीं होना चाहिए। अब मान लो 1 तारीख से मैं 10 तारीख तक आपको एकांत परिरोध में रख दिया जेल में, आपको लेकिन सजा मिली है कितना, 1 महीने का एकांत परिरोध का। तो अब मेरे, अब यहाँ पे इस धारा का कहने का मतलब है फिर ये 20 तारीख के बाद ही आएगा, 20 सितंबर के बाद ही आएगा। ये नहीं है कि इसको 1 महीना कटाना है तो ले आओ चलो अब 15 तारीख को फिर ठूस दें ना।
कह रहा है जितना दिन यह है, जितना दिन इसने एकांत परिरोध काटा है, कम से कम उतना गैप होगा, फिर वह अगली बार एकांत परिरोध काटने आएगा। समझ में आया? जितना दिन उसने एकांत परिरोध काटा, मान लो सात दिन काटा तो अब सात दिन उसकी छुट्टी रहेगी, मौज काटेगा, अब वो एकांत परिरोध में नहीं रहेगा, फिर वो सात दिन बाद ही एकांत परिरोध के लिए आ सकता है। यहां तक अभी तक कहा। अब देखिए, और जब दिया गया कारावास तीन महीने से अधिक हो, तब दिए गए संपूर्ण कारावास के किसी एक मास में एकांत परिरोध सात दिन से अधिक नहीं होगा। यहां से अब देखो, अब कह रहा है कि अब हमारा अगर कारावास तीन महीना से अधिक है, क्या मान लो आपको किसी को छह महीने का कारावास का सजा मिला है, तो छह महीने कारावास का सजा मिला है तो संपूर्ण कारावास में एक महीना में एकांत परिरोध सात दिन से नहीं होगा। यहाँ पे क्या कह रहा था आपका, जब आपका क्या है, देखिए यहाँ पे ऐसे एकांत उन काल और दिया गया कारावास तीन महीने से अधिक हो, कब? और जब दिया गया कारावास तीन महीने से अधिक हो, ठीक है, जैसे मान लो छह महीना दिया गया, तीन महीना से अधिक है कि नहीं, छह महीना है, तब जो है आपका क्या होगा, यहाँ पे एक महीना में सात दिन से अधिक नहीं होगा। इस बात को आप याद रखना। चलिए, साथ ही एकांत परिरोध की कालावधियों के बीच में उन्हीं कालावधियों से अन्यून अंतराल होंगे। अब जैसे मान लो कोई चालाक आदमी है, सोचता है अगर अगस्त में, मान लो अगस्त में एक महीना में जैसे कह दिया सात दिन रहेगा, अब कोई सोचे कि इसको तो कैसे रखा जाए कि लगातार रखा जाए। मान लो कोई सोचता है कि अगस्त में लास्ट में चौबीस तारीख से रख दिए हम इसको, कितना दिन, पच्चीस तारीख से रख दिए इकतीस अगस्त तक। अब फिर कोई अगर चालाकी करके सोचे कि सितंबर में, ये तो अल, अलग महीना में था, फिर सितंबर में जो है कोई चालाकी कर देता। इसी चालाकी को खत्म करने के लिए क्या किया गया कि अन्यून अंतराल कर दिया, यानी कि यहाँ पे भले ही आप महीने के लास्ट में इसको डाले हैं, फिर आप क्या करेंगे, गैप करेंगे इतने दिन का, सात दिन का, फिर जाके उसको डाल सकते हैं। नहीं तो कोनो चालाक आदमी रहेगा क्या करेगा कि चलो इसको महीना के लास्ट में डाल देते हैं, फिर महीना की शुरुआत में डाल देते हैं, चौदह दिन रही है अकेले, ठीक है। तो ये क्या होगा, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे कह दिया है कि यहाँ पे फिर सात दिन का गैप होना चाहिए, ये धारा ये चीज बताती है। चलो।
तो यहाँ पे प्रश्न क्या बनेगा, सबसे मेन चीज ये आपका प्रश्न क्या बनेगा कि अगर आपका मान लो प्रश्न यहाँ पे बनेगा, सबसे पहले प्रश्न क्या बनेगा ये जान लीजिए। अगर एकांत परिरोध की अवधि 3 महीने से अधिक हो तो एक महीने में अधिकतम कितने दिन एकांत परिरोध हो सकता है। मतलब अगर आपका, सॉरी, अगर आपका सजा 3 महीने से अधिक हो, कारावास यानी कठोर कारावास 3 महीने से अधिक है, तो एक महीने में अधिकतम कितने दिन एकांत परिरोध हो सकता है, ये प्रश्न है। तो आपका प्रश्न का आंसर हो जाएगा अधिकतम 7 दिन हो सकता है। कितना? अधिकतम 7 दिन हो सकता है। लेकिन और यहाँ पे क्या हो रहा है, एकांत परिरोध के दंडादेश के निष्पादन में ऐसा परिरोध किसी भी दशा में एक बार में 14 दिन से अधिक नहीं होगा। लेकिन अगर मान लो आपका सजा 3 महीने से कम है तो किसी एक महीने में 14 दिन भी कटाया जा सकता है। मान लो किसी को 2 महीने का सजा मिला, अब उसको क्या, मान लो 2.5 महीने का सजा मिला और उसको एकांत परिरोध मिल गया 1 महीने का, तब तो 7 दिन से अधिक कटाने के लिए ये 14 वाला नियम तब फिट बैठेगा। लेकिन यहाँ पे कह रहा है जब 3 महीने से अधिक कारावास रहेगा तो एक महीने में 7 दिन से अधिक एकांत परिरोध नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिमिट ऑफ सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, एक मिनट यार मैं इस पेज को ओपन कर लेता हूँ कहीं और, ये बड़ा दिक्कत कर रहा है, ये ऐसे थोड़ी न, उस पे लिखा लिखा आ रहा है, अच्छा थोड़ी न लग रहा है, क्लियर दिखेगा भी नहीं आपको तो फायदा क्या। एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट का काम है बस। ये क्या आ रहा है, इसका जरूरत नहीं है वो आएगा। चलो अब देखो अच्छा खुल गया है, नहीं तो यहाँ पे क्या था हमारा, इसको हमने देख लिया था क्या इंग्लिश वाला, नहीं तो चलो देख लो इसको। Limit of solitary confinement, in executing a sentence of solitary confinement such confinement shall in case exceed 14 days at a time with intervals between the periods of solitary confinement of not less duration than such period। यानी जितना आपका पीरियड रहेगा सॉलिटरी कन्फाइनमेंट का उतना ही फिर गैप रखा जाएगा, उससे कम गैप जो है नहीं होगा। फिर आगे क्या कहता है, confinement of not less duration than such periods and when the imprisonment awarded shall exceed 3 months, यानी जब 3 महीने से अधिक होगा, the solitary confinement shall not exceed 7 days in any 1 month। समझ गए आप? मतलब जब सॉलिटरी, जब आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए इम्प्रिजमेंट जो है आपका 3 महीने से अधिक होगा तो सॉलिटरी कंफाइनमेंट 1 महीने में 7 दिन से एक्सीड नहीं होगा। बस अब देखिए साधारण अपवाद, चैप्टर का नाम लिखिएगा, अध्याय है, ठीक है, अध्याय है साधारण अपवाद। तो अब हमारा ये क्या है, अरे यार एक से एक विपत्ति है। 14, विधि द्वारा आबद्ध या तथ्य की भूल के कारण अपने आप को विधि द्वारा आबद्ध होने का विश्वास करने वाले व्यक्ति द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पे आपका मतलब क्या आ जाएगा, देखिए इसको समझना इतना आसान नहीं है, एग्जाम्पल से जब समझाएँगे तो एकदम बढ़िया से समझ में आ जाएगा। बस इसको पढ़ लीजिए। विधि द्वारा आबद्ध या तथ्य की भूल के कारण, जैसे मान लो विधि द्वारा आबद्ध क्या हो जाएगा, आप क्या हो जाएँगे, विधि द्वारा आबद्ध कैसे हो जाएँगे, ठीक है मैं बताता हूं आपको। आप एक सिपाही पद पे हैं मान लीजिए, आपका ऑफिसर क्या है, आपको आदेश देते हैं भीड़ पर लाठी चलाने का या कुछ भी, ठीक है, तो आप एक तरह से क्या हो जाते हैं, आप अपने ऑफिसर के कार्य मतलब लिखित आदेश देते हैं वो, और सही आदेश, अब सही गलत तो आप पता नहीं करेंगे, लिखित में आदेश देते हैं या ऐसा आदेश देते हैं, तो आप क्या हो जाएँगे, वहां पे विधि द्वारा आबद्ध हो जाएँगे। अब वहां पे ऐसी कोई गलती भी आती है तो आपकी जिम्मेदारी नहीं रहेगी, उस ऑफिसर की जिम्मेदारी रहेगी। कागज में ऐसा है, ठीक है, कागज में बहुत ज्यादा उछलना नहीं, नहीं तो काम गड़बड़ा जाएगा। तथ्य की भूल के कारण अब क्या होता है मैं बताता हूं। एक केस हुआ था, उस केस में क्या हुआ था, एक व्यक्ति ऐसे सो रहा था, ठीक है, तो जो आदिवासी टाइप के या गांव में आप पहले देखते थे, पहले आदमी अपने मतलब सिर के पास चाकू और भी मतलब ऐसी चीजें लेके सोता था, अगर कोई अचानक से आक्रमण कर दे तो मारे एक बार में गिर जाए। जैसे पहले आदमी भूत पिशाच ये सब बहुत चीजों को मानता था, ठीक है। तो कहा क्या हुआ घटना में कि उसके, अ, घर की कोई महिला थी, क्या थी, उसके घर की कोई महिला थी, सफेद वस्त्रों में, वो रात में जगी, वो व्यक्ति सो रहा था, अचानक में उठा, उसने दांव लगा के, अन-, पहले गांव में लाइट नहीं रहता था ना भाई, पहले, पहले लाइट वाइट का व्यवस्था नहीं था, ये जब केस बहुत पुराना है, बहुत पुराना केस है जो मैं बता रहा हूँ कहानी। तो उसने क्या किया, दे दबा के मार दिया उस, तो वो ये समझ के नहीं मारा कि मैं आदमी को मार रहा हूं, उसने समझा भूत है या कोई चुड़ैल है।
तो चुड़ैल है तो उसको पता है, देखो तथ्य की भूल हुआ, फैक्ट का भूल हुआ, कानून का भूल नहीं हुआ। कानून यहाँ मार रहा है सही है, लेकिन वो क्या कर रहा है, वो चुड़ैल को मार रहा है, उसे तथ्य नहीं पता है कि अरे उसकी भाभी ही है या उसकी चाची ही है, उसका घर का ही कोई सदस्य है। तथ्य क्या है यहाँ पे कि ये जो महिला है उसकी घर की है, लेकिन वो जो समझ रहा है कि वो उसे चुड़ैल समझ रहा है। तो यहाँ पे क्या हुआ, तथ्य का भूल हुआ कि नहीं हुआ, हो गया। तो अपने आप को विधि द्वारा आबद्ध होने का विश्वास, उसको विधि द्वारा लगता है कि चुड़ैल है, मैं इसको मार सकता हूँ, ठीक है, मतलब उतना उसको सोचने का समय कहाँ, उसने उठाया दे के मारा, मर गई हो। फिर उसने जब देखा तो और ये, ये तो मेरे घर की ही महिला है। फिर इस केस को जब केस गया तो इस, इसमें क्या हो गया, आदमी बच गया। क्या आदमी बच गया, मतलब कोर्ट के द्वारा आदमी बच गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तथ्य की भूल हुई थी। क्या हुई थी? तथ्य की भूल हुई थी, ठीक है। कोई बात अपराध नहीं है जो किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाए जो उसे करने के लिए विधि द्वारा आबद्ध है। क्या? अब और एक एग्जाम्पल मैं बताता हूं। जैसे मान लो मुझे किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने का क्या मिला, लेटर मिला। उस लेटर को मैं गिरफ्तार करने के लिए चल दिया उस व्यक्ति को खोजने। मैं गया कानपुर में बेकनगंज थाने से कहाँ गया, काकादेव थाने में गया। मान लो काकादेव थाने में दो व्यक्ति रहते थे। मैं गया शिवम के पास, शिवम को मैं जानता हूँ। शिवम से बोला भाई मान लो शिवम को मैं जानता हूँ, लेकिन शिवम निकला धोखेबाज आदमी। मैंने शिवम से पूछा इस आदमी का बताओ कौन है। शिवम जानता था उस आदमी को, लेकिन उसने क्या किया, एक आदमी से दुश्मनी थी। शिवम ने कह दिया सर यही तो है वो, लेकिन वो वास्तविक रूप से वो आदमी नहीं था। शिवम ने, शिवम का मान लो पहले से लाइब्रेरी वाइब्रेरी में उससे झगड़ा रहा होगा किसी बात को लेके, सीट पर बैठने उठने को लेके। मैं गया गिरफ्तार करने, शिवम ने बता पकड़ा दिया दूसरे को सर ये नहीं ये है। तो इसमें जो होगा क्या है, मैं विधि द्वारा आबद्ध हूं और तथ्य की भूल है, ठीक है, इसमें गलती मेरी नहीं है। मैं तो गया था गिरफ्तार करने, पता किया अगल बगल मान लो पता किया, वहां पे बस शिवम था, शिवम ने बताया सर यही है, मैंने कर लिया उसको गिरफ्तार। अब लेकिन मुझे प्रूफ करना पड़ेगा इस चीज को, क्या अब मुझे इस चीज को प्रूफ करना पड़ेगा। तो ये जो भूल होता है किसमें आता है, ये तथ्य का भूल सेक्शन 14 में आता है। किसमें आता है? सेक्शन 14 में आता है। न कि विधि के भूल के कारण सद्भाव पूर्वक विश्वास करता है कि वह उसे करने के लिए विधि द्वारा आबद्ध है, ठीक है।
सद्भाव पूर्वक। जैसे मान लीजिए मैं गया शिवम के पास, विश्वास कर लिया भाई उसकी बात पे, ठीक है, विधि तो कहती है कि ये गलत है, ठीक है, विधि अगर विधि के अनुसार देखा जाए गलत है, लेकिन मुझे विधि का, विधि मैं नहीं भूला हूं, तथ्य मैं भूला हूं। क्या तथ्य? मुझे जो बताया गया मैं गिरफ्तार कर लिया। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो मैंने एग्जाम्पल दे दिया है, विधि के समादेशों के अनुरूप अपने वरिष्ठ अधिकारी के आदेश से एक, एक सैनिक क भीड़ पर गोली चलाता है, क ने कोई अपराध नहीं किया है, यहाँ पे नहीं किया है होगा, ठीक है, इसको देख लेना। एक एग्जाम्पल पूछे गए थे इस वजह से मैं बता रहा हूँ। न्यायालय का अधिकारी क म को गिरफ्तार करने के लिए उस न्यायालय द्वारा आदिष्ट किए जाने पर और सम्यक जांच के पश्चात यह विश्वास करके कि यह ही म है, यह को गिरफ्तार कर लेता है, क ने कोई अपराध नहीं किया। मैंने वही तो बताया, मैं गया शिवम के पास, शिवम ने दूसरे को गिरफ्तार करवा दिया। Act done by a person bound or by mistake of fact believing himself bound by law. Nothing is an offense which is done by a person who is or who by reason of a mistake of fact and not by reason of a mistake of law. Mistake of fact, not a mistake of law. In good faith, believes himself to be bound by law to do it. A illustration दिया है। A soldier fire on a mob by the order of his superior officer in conformity with the commands of the law. A has committed no offense. A, an officer of a court being ordered by that court to arrest Y and after due inquiry, मैंने शिवम से अच्छी से भली भांति पूछा, believing Z to be Y arrested Z, A has committed no offense. चलिए अगला देखते हैं, ये आपका लास्ट है, एक और मैं बताऊंगा अपने तरफ से, सोलहवां भी लिख लीजिएगा आप लोग, ठीक है, सोलह तक आज हो जाएगा। न्यायिक रूप से कार्य करते हुए न्यायाधीश का कार्य। मान लीजिए अब न्यायाधीश कोई हैं, वो न्यायिक रूप से पद पे काम कर रहे हैं, उन्होंने सब चीज किया, अंत में मान लो उनसे कोई निर्णय गलत हो गया, तो उस गलत निर्णय के कारण ऐसा नहीं है कि उनको जेल भेज दिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने विश्वास में उस पद पर रहते हुए काम किया है, ठीक है, उन, वो उनका कोई दुश्मनी नहीं था किसी से। कोई बात अपराध नहीं है जो न्यायिक रूप से कार्य करते हुए न्यायाधीश द्वारा ऐसी किसी शक्ति के प्रयोग में की जाती है जिसके बारे में उसे सद्भावपूर्वक विश्वास है कि उसके पास वो है या विधि द्वारा दी गई है। तो न्यायाधीश को पावर दी गई, दिया गया है निर्णय करने का, न्याय करने का, उसे सद्भावपूर्वक विश्वास है, ठीक है, गुड फेथ में वह निर्णय दे रहा है, तो ऐसे किसी भी बात के लिए क्या है, वो अपराधी नहीं होगा। इसमें यही कहना चाहता है, न्यायिक रूप से कार्य करते हुए न्यायाधीश का कार्य।
Act of जज when acting judicially, nothing is an offence while which vice is done by a जज when acting judicially in the exercise of any power which is or which is good faith he believes to be given to him by law. ये हो गया। अब सोलहवां लिख लो, न्यायालय या न्यायाधीश मतलब न्यायालय के निर्णय के अनुसरण में किया गया कार्य। सोलहवां लिख लो आप, न्यायालय के निर्णय के अनुसरण में किया गया कार्य। इसका एग्जाम्पल मैं बता देता हूं। जैसे जल्लाद होता है, जल्लाद जो होता है व्यक्ति को क्या करता है, जैसे जज साहब ने फांसी का सजा दिया, जल्लाद ने मृत्यु दंड, जल, जज साहब ने मृत्यु दंड का फैसला दिया, जल्लाद उनको खींचेगा। तो यहाँ पे जो है, जो जल्लाद का काम होता है, बीएनएस की धारा दो, सोलह, कौन सा, बीएनएस 2023 यानी भारतीय न्याय संहिता 2023 की धारा 16 के अनुसार उससे छूट है कि वह न्यायालय के निर्णय के अनुसरण में कर रहा है। तो आप याद रखिएगा, जल्लाद किस, आपसे डायरेक्ट प्रश्न पूछ सकता है, जल्लाद को जो है किस धारा के अनुसार छूट है जो वो फांसी का, अ, मतलब प्रक्रिया को पूरा करता है। तो धारा क्या हो जाएगा, 16। कल से हम लोग धारा 17 से देखेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगा दोस्तों, मैं एक क्लास जो है रात में 10 बजे ही लाया करूंगा, ठीक है, क्योंकि दिन भर बहुत व्यस्त समय रहता है। रात में 10 बजे डेली यूट्यूब पे आएगा, आप इसी को सो-, देखिएगा, सो जाइएगा, मस्त नींद लीजिएगा कहानी के रूप में, और मजा आएगा प्रैक्टिकली देखने में। और दोस्तों के पास एक बार सोने से पहले जरूर शेयर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।